तो चार्ट स्ट्रेटजी में एक और शेयर लेकर इसका नाम है Karnataka bank limited. Karnataka bank bank से मजा रहा होगा, बैंक है, ठीक है, कर्नाटका में काम करती है, स्टेट में रहती है बैंक की, स्टेट की बैंक है ये। तो देख लेते हैं चार्ट, देख लेते हैं चार्ट जो मैंने एक दिन का लगा रखा है यहाँ पे। कल इसने एक अप, अप, एक अपमूव दिया था, नौ परसेंट का अपमूव दिया था, इसमें दिख रहा होगा आपको, जो कि ये ब्रेकआउट हो चुकी है कैंडल। इसने रिस्ट्रिक्शन को ब्रेक करके रिस्ट्रिक्शन के ऊपर ब्रेकआउट कर दिया है। और ये देख सकते हैं इसे बेसिक जो पैटर्न है वो डन किया है इसने अपना बेसिक पैटर्न, ये जो है पैटर्न डन कर दिया। इसी के आप देख के स्टॉप लॉस लेंगे, जैसे कि मैं बता दूँ आपको, स्टॉप लॉस बता देता हूँ, ये स्टॉप लॉस हो जाएगा इसका। तो स्टॉप लॉस जो है 150 के नीचे का होगा, एस एल है ये, ये शॉर्ट टर्म में होगा, ये लॉन्ग टर्म में आपका एस एल होगा बेसिंग, ये बेसिंग पैटर्न के नीचे का ही होगा। अगर ये इस पैटर्न को ब्रेक कर देती है मार्केट, तकरीबन 125 एस एल होगा लॉन्ग टर्म में, एल टी, ठीक है। ये लॉन्ग टर्म में एस एल है, ये जो लाइन है एल टी है और ये एस टी है, ठीक है। ये शॉर्ट टर्म की एस एल है, ये लॉन्ग टर्म का एस एल है। जो टारगेट है, टारगेट जो है शॉर्ट टर्म बता देता हूँ आपको मैं, 225, ठीक है। नियर फ्यूचर में 225 के टारगेट हैं इसके, क्योंकि मार्केट में अच्छा अप ट्रेंड रहा है। अप ट्रेंड के बाद इसे यहाँ पे अप ट्रेंड मिलता है तो और इसने अपना ब्रेक, ब्रेक भी कर दिया है काफ़ी टाइम के बाद, अच्छी अच्छे एक पैटर्न में रुकने के बाद आप देख सकते हैं ये इस पैटर्न में रुकने के बाद अच्छे खासे, मतलब तकरीबन पाँच छः महीने रुकने के बाद अब इसने ब्रेक किया है। तो नियर फ्यूचर में आपको 225 का टारगेट है और लॉन्ग टर्म में आप इसमें बैठना चाहें तो आप 400 तक के भी टारगेट दिख जाएंगे अगर इसमें बैठेंगे तो। अब लॉन्ग टर्म के लिए मैं बोल रहा हूँ मैं, ठीक है। 400 के ऊपर जब भी जाए आप इसमें निकल सकते हैं, एग्जिट बना सकते हैं लॉन्ग टर्म में। और स्टॉप लॉस अगर लॉन्ग टर्म में है तो 125 का स्टॉप लॉस रहेगा और शॉर्ट टर्म में 150 का टारगेट रहेगा। अब 225 आ जाए तो आप एग्जिट बना लीजिए, ठीक है, बैठने की जरूरत नहीं है। बाकी होता है कि आप ज़्यादा, अगर ज़्यादा क्वान्टिटी ले रहे हैं तो छोटा छोटा प्रॉफिट मार्केट से निकालते भी रहें। ऐसा हो गया कि मान लो कि जिनको, जिन्होंने मान लो 100 शेयर ले लिए शेयर, इस शेयर के, ठीक है, स्टॉक के 100 शेयर ले लिए, तो ऐसा, ऐसा कर सकते हैं कि आप 50 शेयर निकाल दिए। जैसे मान लो 225 हो गया, आपने 50 शेयर निकाल दिए, 50 छोड़ दिए, इससे आपको ये होगा कि कुछ तो प्रॉफिट आ ही गया आपका, ठीक है। उसके बाद जैसे ही वो 300 के ऊपर गया या 350 पे दिखा आपको, तो बाकी आपने 25 निकाल दिए, 25 छोड़ दिए। ऐसे आप कर सकते हैं, मतलब आप रेशियो बना सकते हैं कि आप एक रेशियो से बना सकते हैं कि मान लो कि आधे निकाले पहले, ठीक है, फिर उसके भी, उस आधे के भी, उस आधे के भी आधे निकाले आपने, और फिर आखिरी में उस आधे के भी आधे। टोटल 100 शेयर थे, आपने यहाँ 50 निकाले, 50 के फिर 25 निकाले और 25 के आखिरी में आपने 13 निकाले, ठीक है। उसके बाद आपने फिर वो पूरे कर दिए। ये एक तरीका होता है जो बड़े ट्रेडर काम करते हैं, जब मार्केट में जब वो बड़े शेयर लेते हैं तो कैसे वो अपनी पोजीशन एग्जिट करते हैं। ये तरीके होते हैं कि मान लीजिए शेयर थे 100, पहले 25 निकाल दिए, ठीक है, पचास निकाले पहले में मतलब उसका आधा निकाला, फिर उसके अगले उसके अगले में उसका आधा निकाला, उसके अगले में उसका आधा निकाला। वो लगता है लगता है कि अगर मार्केट लॉन्ग टर्म में ज़्यादा पैसा बना के देगा तो। ठीक है, ऐसे और भी शेयरों के लिए चैनल बने रहें। धन्यवाद।